हेलो फ्रेंड्स, आज हम बनाएंगे Sattu Ke Ladoo. तो चलिए बनाना शुरू करते हैं।
एक कढ़ाई में हम एक चौथाई कप जितना घी डालेंगे और उसके बाद मैं यहाँ पे डालूँगी सत्तू का आटा एक कप जितना, और इसको हमें हल्का सा भुनना है। ये सत्तू का आटा आता है वो पहले से ही भुना हुआ आता है, तो इसको ज़्यादा ऐसे रोस्ट करने की ज़रूरत नहीं है। तो लो फ्लेम पे पाँच से छः मिनट तक हमें इसको ऐसे ही भुनना है और ये जल्दी से बन के तैयार हो जाते हैं। तो गैस का फ्लेम आप मीडियम रखें और इसको कंटिन्यूसली चलाते रहे। और ये अच्छे से भुन चुका है, मेरे को पाँच से छः मिनट हो चुके हैं। अभी मैं इसको प्लेट में निकाल लूँगी। प्लेट में निकालने के बाद इसको आ, फिर हम इसमें Dry Fruits ऐड करेंगे। Dry Fruits आप अपने मन पसंद के हिसाब से इसमें ऐड कर सकते हैं। मैंने यहाँ पे काजू और बादाम का यूज़ करा है, कट करा हुआ काजू और इसके साथ ही कट करी हुई बादाम डाली है। और आप इसमें किशमिश भी डाल सकते हो, वो खजूर के बीज, जो भी Dry Fruits आपको पसंद हो वो इसमें ऐड कर सकते हो। फिर मैंने यहाँ पे शुगर पाउडर डाला है। कुछ लोग इसमें बूरा तगार बोलते हैं वो डालते हैं, आ, मेरे पास अभी अवेलेबल नहीं है तो मैंने आ, शुगर पाउडर का यूज़ करा है। और अभी हम इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और शुगर पाउडर थोड़ा हल्का ठंडा होने के बाद डालें, नहीं तो फिर लड्डू जो है वो हार्ड बन के तैयार होते हैं। तो अच्छे से सारी चीज़ें मिक्स होने के बाद अभी हम लड्डू का शेप देते हुए इसको लड्डू बना के तैयार करेंगे। ये देखिए बहुत आसान है बनाना, ये जल्दी से बन के तैयार भी हो जाते हैं। तो ये हम मेरे लड्डू सत्तू के लड्डू बन के तैयार हैं। ऊपर से थोड़े से Dry Fruits डाल लेंगे।
तो Sattu Ke Ladoo बनके तैयार है, ये देखिए। अगर वीडियो पसंद आता है तो उसको लाइक करिएगा, कमेंट करिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। Thank you for watching.